दोस्तों हिंदी सिनेमा के सुपड श्टार्ट धरम जी यानी धर्विंदर ऐसे तो आप धरम जी के बाड़े में कई सारे अनसुनी किसे सुने हैं लेकिन ये अनसुनी किसे आप साय जी सुने होंगे ये अनसुनी किसे धरम जी यानी धर्विंदर और मौसमी चटर जी से जु यही नहीं ससी कोपूर जैसे बड़े कलाकार के साथ काम किये थे इतना ही नहीं उस वक्त मौसमी चटर जी की घिंती फिलिम इंडिस्टी की टॉप एक्टर्स में हुआ करता था हलाई के एक बार शुपर इश्टार धरम जी यानि धरवेंदर ने उन्हें घर का रस्ता दिखा दिया था यही नहीं उन्हें गेट आउट कहके भगा दिये थे दरसल बताय जाता है मौसमी चटर जी की सुसूर और अपने धरम जी यानि धरवेंदर अच्छा कासा धोस थे और इसलिए धरम जी जहां भी मौसमी चटर जी को दिखते थे अकेले तुम इनसे पूछते थे कि तुम यहाँ पे क्या कर रही हो तुम अकेले हो तुम्हारा प मौसमी चटर जी अपने दोस्तों के साथ चले गई और वहाँ पे अपने धरम जी और धरम जी के बाय भी मजूद थे और अपने धरम जी मौसमी चटर जी को देख लिए और अपने धरम जी उनसे पूछने लगे कि तुम यहाँ पे क्या कर रही हो और तुम्हारा पती कहा ह और तुम किस के साथ आई हो लेकिन मौसमी चटर जी अपने दोस्तों की और इसारा कर दी लेकिन अपने धरम जी समझ गए कि मौसमी चटर जी अपने दोस्तों के साथ आई है और कुछ देर अपने धरम जी इधर उधर देखते है और गुसा जाते है और मौसमी चटर जी को कह गेट आउट तुम यहां से अभी निकलो। अपने धरमजी तुरंत अपने भाई को कहते हैं इसे गारी में बैठाकि पहुंचा दू साइथ उस बक्त अपने धरमजी का भाई जिनदा ही थे इसलिए इसकिसे में अपने धरमजी का भाई का भे जिक्र किया गया है। दोस्तों ये अंसुनिकी से कशा लगा आप कोमेंट करके जरूर बताईएगा ऐसे अंसुनिकी से मौसमी चटर जी ही एक इंटर्व्यू में बताई थी